हेलो दोस्तों, आज हम बैंगन से बनने वाली बहुत ही टेस्टी एक सब्जी की रेसिपी लेकर आए हैं। ये सब्जी आप देख ही रहे हैं कितनी बढ़िया दिख रही है। आप बिना भूख के भी चार रोटी दबा के खा लेंगे, इतनी अच्छी सब्जी लगती है ये खाने में और बच्चे भी इसे बड़े शौक से खाते हैं, एकदम नया टेस्ट है। और अब देख ही रहे हैं दिखने में इतनी बढ़िया है, खाने में भी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए बातें कम करते हैं, इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने इस तरह के लंबे बैंगन ले लिए हैं। आप हर तरह के बैंगन से ये सब्ज़ी बना सकते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने बैंगन के डंठल निकाल दिए हैं और इसे इस तरह से गोल गोल टुकड़ों में, लंबे लंबे टुकड़ों में मैंने इसे काट के रख लिया है। ये देखिए, इसके बाद हमें क्या करना है कि बैंगनों को बीच में से भी दो पीस कर लेना है इस तरह से। देखिए, तो इस तरह से सारे बैंगन तैयार कर लेंगे। आप यहाँ हो सके तो ताज़े बैंगनों का इस्तेमाल करें और जिन बैंगनों में बीज नहीं होते, क्योंकि ताज़ा बैंगन लेते हैं तो उसमें बीज नहीं निकलते हैं तो वो खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं और कीड़े भी नहीं निकलते हैं। जो जितने ताज़े बैंगन होते हैं बिना बीज के होते हैं उसकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए, बैंगन तो हमने काट के तैयार कर लिए हैं। अब हम कढ़ाई ले लेते हैं। कढ़ाई में हम डाल देंगे आधा कटोरी मूँगफली के दाने, पाँच से छः हमने काजू डाल दिए हैं, एक चम्मच हमने तिल्ली ले ली है, एक चम्मच हमने खड़ा धनिया ले लिया है, एक चम्मच हमने जीरा ले लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे दो लौंग और पाँच से छः काली मिर्चें। इन्हें डाल देने बाद हमें इसे भूंजना है। तो या तो आप सारे मसाले एक साथ भून लें या पहले मूंगफली को, काजू को और मगज को भून लें, उसके बाद बाकी मसाले डाल दें। लेकिन हम यहाँ पे सारे मसाले एक साथ भूंज रहे हैं क्योंकि अच्छे से भुन जाएंगे और बहुत अच्छा टेस्ट देंगे। तो जब मसाले में अच्छी खुशबू आने लग जाए ना, तब तक आपको इसे पकाना है, तब तक ही आपको इसे भुनना है। उसके बाद आप इसे प्लेट में निकाल के ठंडा कर लें। उसके बाद मिक्सी जार में ले लें। या अब इसमें हम कुछ सामग्री और डाल देंगे। तो यहाँ हमने पाँच से छः कली लहसुन की डाली, एक टुकड़ा अदरक का डाल देंगे, एक खड़ी लाल मिर्च डाल देंगे, तीन हरी मिर्चें डाल देंगे, हरा धनिया डाल देंगे। आप देख रहे हैं एक बंच भर के हरा धनिया डाला। इस मसाले में आपको पानी डालना है, उसके बाद इसे पीसना है। तो देखिए इस तरह का एक ग्रीन मसाला बनके तैयार हो जाएगा। इस मसाले का टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है। अब हम कढ़ाई ले लेंगे, उसमें हम तेल डालेंगे। तेल में हमें डाल देना है तेज़पत्ता, एक हरी इलायची और एक बड़ी इलायची। इसके साथ हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, आधे से भी आधा चम्मच हम डाल देंगे इसमें अजवाइन, आधा छोटा चम्मच डाल देंगे हींग। तो इनको सबको डाल के अच्छे से हम चला लें, मिक्स कर लें। अब इसमें जाएगा आधा चम्मच हल्दी का पाउडर। हल्दी पाउडर डालते हुए इसको आपको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद जो हमने बैंगन काट के रखे थे ना, उसे हम इसमें डाल देंगे। बैंगन डाल देने के बाद आपको इसको तेज़ आंच पे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भूंज लेना है। अब इसमें हम डाल देंगे बिल्कुल आधा चम्मच नमक, ताकि बैंगन थोड़े से पक जाए। तो इसे नमक डाल देने के बाद अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ हमने गैस की आंच धीमी कर दी है। यहाँ पर हमें बैंगन तेज़ आंच पर भूनना है और हमें इसे आधे ही पकाना है, क्योंकि हम जब मसाले में डालेंगे तब भी बैंगन पकेंगे। तो हम ढक्कन लगा देते हैं और दो से तीन मिनट के लिए इसे रहने देते हैं। देखिए बैंगन को एक बार फिर से मिक्स कर देते हैं और इसमें से कुछ बैंगन मैं निकाल लूँगी। आप देखिए बैंगन सॉफ्ट नहीं हुए, हल्के पक गए हैं। तो ये देखिए इस तरह के जो कुछ बैंगन पक गए ना, ये जो जिनमें ब्राउन कलर आ गया हल्का सा ऊपर, वो मैं बैंगन निकाल लूँगी। आपने देखा ना मैंने सर्व किया शुरू में, या वीडियो में आपने देखा है कि जब मैंने सर्व किया था उसमें मैंने बैंगन रखे हैं, वो वही है।
अब बैंगनों में हम मसाला डाल देंगे, जो पेस्ट बनाया वो डाल देंगे, उसी में थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे। तो मिक्सी जार में जो मसाला रखा था ना, वो पानी डाल के वो भी सारा निकल गया है इसमें, पानी के साथ में हमने ले लिया वो मसाला भी। अब मसाले को हमें अच्छे से पका लेना है। हम ढक्कन लगा देते हैं और ढक्कन हटा के एक बार फिर से चेक कर लेंगे और अच्छे से इसको फिर से मिक्स कर देंगे। यहाँ हमने गैस की आँच धीमी कर रखी है। इस सब्ज़ी बनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और बहुत जल्दी बन जाती है। अब यहाँ पे हमें थोड़ा नमक डालना है, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें, क्योंकि हमने बैंगन में भी नमक डाला है तो मसाले में आप थोड़ा कम नमक डालें। और मिर्च मसाला आप अपने टेस्ट के अनुसार घटा बढ़ा सकती हैं। तो देखिए मसाला डाल देने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हमें पकने देना जब तक मसाले में से तेल नहीं आ जाता है, क्योंकि तेल नहीं आएगा तो मसाला अच्छा नहीं दिखेगा, ये तेल छोड़ देगा तो ये बहुत अच्छे से पक गया है मसाला, आप समझ लीजिएगा। जैसे तेल छोड़े आपको गैस बंद कर देना है। तो ये देखिए यहाँ मसाले के ऊपर अच्छे से तेल आ गया है। अब हम यहाँ पे गैस बंद कर देंगे। ये देखिए बहुत टेस्टी लगती है आपको, जैसे बैंगन पसंद है उन बैंगनों बैंगनों का इस्तेमाल करके ये सब्ज़ी बना सकते हैं। ये ग्रेवी बहुत टेस्टी लगती है और इसमें प्याज और टमाटर नहीं डाले हैं तो इसको ज़्यादा पकाना भी नहीं पड़ता है, बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। आ, तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। आपने वीडियो में पहले देखा हुआ है कि मैंने इसे कैसे सर्व किया है। तो चाहे तो आप ग्रेवी में बैंगन मिक्स कर लें जैसे मैंने किए है, या फिर ग्रेवी बना लें पहले और जो बैंगन हमने पका लिए थे अच्छे उनको पूरा पका लें। उसके बाद अभी मैं आपको दिख रहा है बैंगन रखूँगी इनके ऊपर, उस तरह से बैंगन को भी आप रख सकते हैं, या बैंगन ले लें उसके ऊपर ग्रेवी डाल दें, या ग्रेवी रख के उस पर बैंगन रख दें, या इस तरह से मिक्स कर दें, जैसा आपको पसंद हो आप वैसा कर सकते हैं। तो देखिए मैंने प्लेट में लगा लिया है। अब इस पर हम बैंगन के पीसेस रख देंगे। इन बैंगन के पीसेस पे हम डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर, भुरक देंगे थोड़ा सा। अब आप इस सब्जी को खा सकते हैं चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ, बहुत टेस्टी लगते हैं। और मक्के की रोटी के साथ तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो आप इसे ज़रूर एक बार बनाएं। और हमेशा एक जैसी सब्ज़ी बनाते हैं तो बोर हो जाते हैं, तो कुछ नया खाने का मन होता है, तो बच्चे भी बड़े शौक से इस सब्ज़ी को खाएंगे। और आप कोई गेस्ट आए तब भी ये सब्ज़ी बना सकते हैं। आपको बहुत पनीर वगैरह बनाने की ज़रूरत नहीं है, इस तरह की सब्ज़ी भी बनाएंगे तो वो खुश हो जाएंगे। तो आप ज़रूर से ट्राई करें, कैसी लगी है ज़रूर बताएँ।